हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, welcome back to our channel saistitianshuvlog. उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे और सेहतमंद होंगे। ये संडे की मॉर्निंग का ब्लॉग है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें आज मैं अब इस ब्लॉग में आप लोगों के साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग एक रेसिपी शेयर करूँगी जिसको कि आपको बार बार बनाने का मन करेगा, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अंडे की रेसिपी। और अंडा तो मतलब हर किसी का भी फेवरेट हो सकता है जो लोग नॉनवेज खाते हैं, और हमारे घर में भी सबकी फेवरेट है। और यहाँ पे मैं अंडे की ये जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना, एक बार आप इसको मेरी बात मान के एक बार आप इसे बनाइए, बार बार जब भी आपको अंडा खाने का मन करेगा आप यही रेसिपी ट्राई करेंगे। तो इसके लिए मैं मसाले में बना रही हूँ, दो प्याज लिया है मैंने और चार से पाँच के लिया लहसुन की और एक इंच जितना अदरक। ये सबको हम लोग इसी चॉपर में ग्रेट कर लेंगे, ना कि ग्राइंड करेंगे। बिल्कुल भी ग्राइंड मत कीजिएगा। ये इस तरीके से चॉपर में या तो फिर कूट के आप अगर बारीक बारीक काट सकते हैं खुद से तो वैसे कर लीजिए, या तो फिर ऐसे चॉपर में एकदम बारीक बारीक सब कुछ मिला के इस तरह से आप ग्रेट कर लीजिए इसको। और ये रेसिपी आपकी फेवरेट होने वाली है। और यहाँ पे मेरे इस बीच में अंडे भी अच्छे से उबल चुकी है, जिसको कि मैं कर ले रही हूँ साइड में। मैंने यहाँ पे रिफ़ाइन ऑयल लिया है, आप लेकिन सरसों के तेल में अगर आप खाते हैं तो उसी इसमें बनाएं। और यहाँ पे ये जब तक फ्राई हो रहा है, मैं टमाटर की एक मसाला बना रही हूँ यहाँ पे, जिसमें कि स्वाद और बढ़ेगा। दो एक टमाटर लिया है मैंने, साथ में थोड़े से खड़े मसाले और एक चम्मच बेसन। ये है इसका मैजिक ट्रिक। और ये इसको थोड़े से पानी के साथ हम लोग कर लेंगे ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद जब मतलब ये जब प्याज लहसुन का मसाला जब हो जाए उसमें हम लोग ऐड करेंगे। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और साथ में एक चम्मच ये है एवरेस्ट का चिकन मसाला। इन सबको अच्छे से कर लूँगी मैं। जैसे ये फ्राई हो जाए उसके बाद ये जो ग्राइंड किया हुआ टमाटर का मसाला इसको हम लोग ऐड कर लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक तेल इसका अच्छे से निकल ना जाए। दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसको भूनिए मीडियम फ्लेम में और इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। देखिए तेल एकदम अच्छे से निकल चुका है। साइड में मैंने आलू उबाल के रखे थे, मैं ऐड कर रही हूँ। आलू ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड करें या तो फिर स्किप करें, लेकिन आलू से स्वाद और बढ़ता है। हमारे घर में मेरे मतलब जो भैया हैं, जेठ जी हैं, वो नॉनवेज नहीं खाते हैं, इस वजह से मैं उनके लिए आलू अलग से निकाल रही हूँ। और यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है थोड़ा सा नमक स्वाद के हिसाब से और उसके साथ कसूरी मेथी उसमें ऐड कर लूँगी पानी। पानी देखिए अच्छे से एक उबाल आ जाए, फिर आ, मैं इसको भैया के लिए आलू दम अलग से निकालूंगी, फिर हमारे लिए अंडा फ्राई करके ऐड करूँगी।
मैं यहाँ पे चार ही अंडे फ्राई कर रही हूँ। एक तो बॉयल्ड एग मेरा बेटा खाएगा और दीदी और बड़ा बेटा वो लोग इस तरह से फ्राई नहीं खाते हैं, मैं खाती हूँ और मेरे हस्बैंड को भी ऐसे ही पसंद है। तो हम लोग के लिए मैं थोड़ा सा फ्राई कर ले रही हूँ और इसको दो से तीन उबाल अभी मैं दे दूँगी। अंडा आलू की ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताएँ कि कैसा लगा। डेफिनेटली आपको अच्छा ही लगेगा अगर आपको अंडा पसंद है तो। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पे मैं झटपट सबके लिए रोटियाँ बना ले रही हूँ और अभी टाइम हो रहा है सिर्फ आठ और मुझे एट थर्टी को साइंसू को तैयार करके लेके जाना है, उसका म्यूज़िक का क्लास रहता है। तो अभी तो मैं सिर्फ बना के रोटी और अंडे की सब्ज़ी बना के रख के जाऊँगी, फिर उसको क्लास में लेके जाऊँगी। अब कुछ भी चैनल में अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, अगर कुछ बुरा लगता है तो मुझे कमेंट में बताएं, ज़रूर से उसके ऊपर मैं काम करूँगी। और मेरे रेसिपीज़ एक बार ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको कैसा लगा। अभी मैं साइंस को लेके जा रही हूँ उसके क्लास। मेरे बेटे को खूब सारा आशीर्वाद और प्यार दीजिए। धन्यवाद यहाँ तक हमारा साथ देने के लिए। मिलती हूँ आप लोगों से एक नए ब्लॉग में, तब तक अपना ख्याल रखें।